मैंने अभिमान के साथ कहा, आपको बिना पूछे कह दिया कि चंद्रयान शिक्षा की अवदान है। ये जो आज चंद्रयान की सफलता हमको मिली है, क्या हमारी इंडियन इंस्टीट्यूशंस की उसमें रोल है कि नहीं है? शिक्षा संस्थाओं की बीच में मैंने देखा कि सारे कॉलेज स्कूल वाले क्रेडिट लेके हमारे वहाँ के पढ़ा हुआ विद्यार्थी चंद्रयान की मूवमेंट है। ये कोई क्लेम करने के लिए सही बात है। शायद उसकी कोई शिक्षक उनके मन में भरा होगा, तुमको विज्ञान में अच्छा हो रहा है, तुम्हारी रुचि विज्ञान के प्रति ज्यादा है, पढ़ो उसमें। शायद वो एक दो शब्द की इंस्पायरेशन या साइंस क्लास में उसकी पीठ थपथपाना, पैटिंग करना उसकी मन में इंस्पायरेशन के रूप में परिवर्तित हुआ होगा। वो बाद में सोमनाथ जी के नाम पे एक व्यक्ति बन गया होगा। इसलिए शिक्षा की वो दायित्व है समाज को वैज्ञानिक करना, समाज को रिसर्च ओरिएंटेड करना, समाज को कुशली बनाना। ये कौन काम करेगा? समाज को स्किलफुल बनाना, ये शिक्षा की दायित्व है। इस देश की विविधताओं को कभी कभी मैं सोचता हूं, अंग्रेजों ने हमारे अंदर कुछ विचार प्रवाह छोड़ के गए। लंबे समय तक हम लोग इस उलझन में रहे कि भाषा हमारी एक अलग पहचान है, भाषा को लेके तनाव की स्थिति कभी कभी आ जाती है, भाषा को डिवाइडर के रूप में माना गया। लेकिन प्रधानमंत्री जी ने एनविजन किया, कहा कि भाषा इस देश की डाइवर्सिटी की यूनिफायर है। इस देश में डाइवर्सिटी हमारी स्ट्रेंथ है, हमारी वीकनेस नहीं है। हमारे विद्यार्थियों के अंदर, हमारी सभ्यताओं के अंदर ये डाइवर्सिटी हमारी समावेशी जिंदगी की अंश है। सभी भाषा, भारतीय भाषा राष्ट्रीय भाषा है। ये सारे को कभी कभी अच्छे ज्ञानी टीचर अच्छे कम्युनिकेटर नहीं हो पाते हैं। अच्छे कम्युनिकेटर में कंटेंट की लैकुना आ जाती है। ये सारा विषय आज आधुनिक समय हमको सोचने की बाध्य करता है। UGC ने ऐसे 8 आयामों के बारे में, दक्षता के बारे में सोचा है। मैं तो कहूंगा ये प्रारंभ ही है, ये प्रारंभ ही है। हमारी दायित्व बनता है दुनिया की सारे जानकारी हम जाने और हमारे स्टूडेंट्स तक पहुंचाएं और पॉजिटिविटी के साथ पहुंचाएं, उसकी मेंटरिंग करें। इसलिए आज सचिव महोदय ने उसकी वित्तीय व्यवस्था की आकलन किया है। मैं फिर इसको कहूंगा सचिव महोदय, उसमें से जितना इन्वेस्ट करना चाहिए करने की आवश्यकता है। आपने 5 साल के लिए 350 करोड़ रुपया की, ये तो मैं मानूंगा कि आप इसकी आपका पार्ट 1 इन्वेस्टमेंट है, आप उसकी पार्ट 2 पार्ट 3 तक भी सोचिए। इसमें निवेश करना, TA DA में नहीं, TA DA तो मिलेगा ही, लेकिन नई प्रकार की चीजों को जानना, एक्सपोजर देना। अभी हम लोगों ने इन दिनों में एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत आप लोगों भी कहीं कहीं आपने उसको देखा ही होगा, युवा संगम आयोजन किए। देखने से ही जानकारी मिलती है, देखने से ही अनुभव मिलता है। आज सरकार ने रोजगार मिशन को एक गति दिया है, नई नियुक्तियां मिशन मोड पे की जा रही है। सभी यूनिवर्सिटी में नई पीढ़ी की टीचर्स आ रहे हैं, उनके ओरिएंटेशन की आवश्यकता है। जो लोग पढ़ा रहे हैं उनके अनुभव का गैल्वेनाइजेशन की आवश्यकता है, उसमें आइडियाज ऐड करने की आवश्यकता है। एकदम जिंदगी सैचुरेशन नहीं होता है। Life is a continuous learning process, life long learning, इसलिए हम लोगों ने कहा है। और इसको कलसी जी को मैं धन्यवाद देता हूं। ये सारा चीजों को आपने क्रेडिट फ्रेमवर्क में मैपिंग किया है। इसको क्रेडिट फ्रेमवर्क में मैपिंग करने के कारण इसकी जो एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट आप सभी की रहेगा।